नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूँ आपके साथ पल्लवी सिंह। उत्तराखंड बुलेटिन की शुरुआत करेंगे। उत्तराखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले अब मुस्लिम यूनिवर्सिटी खोले जाने का मामला गर्माता नजर आ रहा है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसको लेकर कांग्रेस पर तुष्टिकरण की राजनीति करने का आरोप लगा रहे हैं। ऐसे में अब उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat ने पीएम मोदी को चुनौती देते हुए कहा कि अगर ऐसा उन्होंने कहा होगा तो वो अपने प्राण त्याग देंगे। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तराखंड चुनाव के मद्देनजर एक वर्चुअल रैली करते हुए गदरपुर, जसपुर, खटीमा, हल्द्वानी, रुद्रपुर और नानक माता जैसे तराई के विधानसभा क्षेत्रों को संबोधित किया था। इस दौरान ही उन्होंने कांग्रेस पर मुस्लिम यूनिवर्सिटी को लेकर कांग्रेस को घेरा, जहाँ पर उन्होंने कहा कि ऐसे तुष्टिकरण की राजनीति नहीं होनी चाहिए। उत्तराखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले ही अब मुस्लिम यूनिवर्सिटी खोले जाने का मामला गर्माता नजर आ रहा है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसको लेकर कांग्रेस पर आरोप लगाया था और ऐसे में अब उत्तराखंड में पूर्व मुख्यमंत्री Harish Rawat ने पीएम मोदी को चुनौती देते हुए कहा कि अगर उन्होंने ऐसी बात कही है तो वो अपने प्राण त्याग देंगे। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी ने उत्तराखंड में चुनाव के मद्देनजर रैली की थी और कांग्रेस को घेरते हुए इस तरह का आरोप यहां पर लगाया गया था। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस पर मुस्लिम यूनिवर्सिटी को लेकर घेर लिया था। साथ ही उन्होंने कहा कि ऐसी तुष्टिकरण की राजनीति नहीं होनी चाहिए। तो वहीं उत्तराखंड विधानसभा चुनाव में पार्टी विरोधी गतिविधियों में लिप्त नेताओं को बाहर का रास्ता दिखाने की कार्रवाई लगातार जारी है। अब दो पूर्व विधायकों को पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया है। इसके पहले दस से अधिक प्रमुख नेताओं को पार्टी से निष्कासित किया गया था और इसके साथ ही अब प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव संगठन मथुरादत्त जोशी ने बताया है कि प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से जिला कांग्रेस कमेटी हरिद्वार की अनुशंसा पर पूर्व विधायक तस्लीम अहमद को पार्टी की प्राथमिकता सदस्यता से छह साल के लिए निष्कासित किया गया है। तस्लीम पार्टी से बगावत कर लक्सर से पार्टी प्रत्याशी अंतरिक्ष सैनी के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि 2017 में चुनाव में वो कांग्रेस से अधिकृत प्रत्याशी थे और वो साल 2002 में बहादराबाद से बसपा के टिकट पर विधायक चुने गए थे। दूसरी बड़ी कार्रवाई जिला कांग्रेस कमेटी पिथौरागढ़ की अनुशंसा पर पूर्व विधायक नारायण राम आर्य के खिलाफ की गई है। उन्होंने पार्टी विरोधी गतिविधियों और अनुशासनहीनता के चलते पार्टी से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया। आर्य गंगोलीहाट से साल 2002 और साल 2012 में कांग्रेस के टिकट पर विधायक चुने गए थे।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जन चौपाल कार्यक्रम के तहत आज बुधवार को उत्तराखंड के टिहरी जिले के मतदाताओं को वर्चुअली संबोधित करने वाले थे, लेकिन किन्हीं कारणवश ये कार्यक्रम रद्द कर दिया गया है। इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरिद्वार, ऋषिकेश, नैनीताल, उधम सिंह नगर और तमाम मतदाताओं को संबोधित कर चुके हैं। मंगलवार को नैनीताल और उधम सिंह नगर जिले की जनता को वर्चुअली संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि इस बार का चुनाव महत्वपूर्ण है। ये चुनाव इस दशक को उत्तराखंड का दशक बनाने में अहम भूमिका निभाएगा, साथ ही आगामी 25 साल की बुनियाद को मजबूत करेगा। नींव जितनी मजबूत होगी उतनी मजबूत इमारत बनेगी। इस चुनाव में अन्य दल भी मैदान में हैं और कुछ ऐसे दल भी हैं जिन्होंने सालों तक उत्तराखंड से दुश्मनी निकाली है। कुछ दल ऐसे भी हैं जो उत्तराखंड को तबाह करने की नीयत से आए हैं। हल्द्वानी विधानसभा के अंतर्गत भाजपा ने चार जगहों पर एलईडी लगाकर पीएम को सुनने की व्यवस्था की थी। मोदी ने कहा कि जिन्होंने कोरोना काल में दिल्ली से बस में भर भर कर उत्तराखंड के लोगों को निकाल दिया था, ऐसे लोग आज आपसे वोट मांगने आए हैं। देश में प्रदेश में जिन्होंने सालों तक राज किया, ऐसी कांग्रेस की नियत और निष्ठा क्या है, इस अनुमान में चुनाव कैंपेन और नारों से लगाया जा सकता है।